हाई फ्रेंड्स आज हम आपको बताने जा रहे हैं यह पेट्स के हेर रिमूवेबल की प्रॉड़ेक्ट के बारे में रिव्यू यह रियूजेबल प्रॉड़ेक्ट है मतलब आप अपने पेट्स के जो भी बाल वगेरा कपडों पर या फिर सोफे पर दिवान पर यहां पर ज निकाला जा सकता है इस प्रॉड़ेक्ट की मतद से यह हम आपको आज बताएंगे यह प्रॉड़ेक्ट मैंने यूस किया हुआ है यह बहुत ही अच्छा है और बहुत ही यूसफुल प्रॉड़ेक्ट है मतलब रियूजेबल प्रॉड़ेक्ट है तो इसको मैंने आनलाइन फ्लिप कार्ट से उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देती हूं यह कॉस्ट यह टोटल कॉस्ट इंक्लूडिंग डिलिवरी चार्जस कपड़ता है 420 रुपीज के खरीब और यह वैरी होते रहता है जबी भी कोई सीजन फेस्टिवल सीजन या फिर ओफर्स तो परफेक्ट कोस्ट उतना ही नहीं रहता जितना मैं बोल रही हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं यह नाम इसका दिया हुआ है यह रियूसेबल पेटफर रिमूवर विद सेल्फ क्लीनिंग बेस तो यह क्लोथिंग कार्पेट्स पिलोस कार सीट्स फरनिचर्स यहां पर सब यूज कर सकते हैं और किस तरह से यह यूज करते हैं यहां पर इंस्ट्रक्शन भी दिया हुआ है तो चलिए इसको हम आपको करके दिखाते हैं तो इसमें दो सेट आते हैं यह चोटा वाला पॉकिट साइस इसको आप क्यारी करके ले जा सकते हैं कहीं भी आप ट्रावल कर रहे हैं आपके पेट के साथ या फिर आप घर में कभी भी यह चोटा वाला यूज करना चाहते हैं तो इसको भी यूज कर सकत यह देखे इस तरह का होता है इस तरह से open और close होता रहता है यह तो यहां पर यह रिमूवबल है तो जबी भी इसको clean करना पड़ता है easily आप इसको remove करके clean कर सकते हैं और वापस इस तरह से आप इसमें डाल सकते हैं तो देखे इस तरह से आप यूज कर सकते हैं तो आप मैं इससे आपको फर निकाल कर दिखा सकते हूं दिखाते हूं कि कितने बाल इसमें निकलते हैं, तो यह देखिए, यहां पर कुछ फर है, पेट के हेर्स, तो इससे हम निकालते हैं, यह छोटा वाला है, तो छोटे-छोटे एटम से इसमें, मतलब बाल निकलते हैं, तो देखिए, इस तरह से निकल चुके हैं, तो आप जब जब भी निकल जाएंगे तो यह हाथ से निकाल दीजिए देखिए आप देख सकते हैं कितनी क्लीन ली निकल चुका है तो सारे बार क्लीन ली निकल रहे हैं देखिए यह सारे बार इस तरह से इसमें आ जाएंगे देखिए ख्लीन हो चुका है पिलो तो अब हम यह बड़ा वाला जो इसमें फर रिमूवर है उसको यूज करके देखते हैं बड़े वाले की खासियत है इसको आप रियूजेबल कई बार कर सकते हैं इस तरह का इसमें ब्रश आता है तो दोनों साइट इसमें आपको मिलेगा हेर रिमूवर बल तो दोनों साइट भी आप इसको यूज कर सकते हैं अभी मैं आपको इस क्लोथ पर जो हेर्स लगे हुए है उसको निकाल के दिखाती हूँ तो इस तरह से हैंडल को हम पकड़ लेंगे इसके बाल इदिए सारे पर को इस तरह से निकाल देंगे अब हम इसको क्लीन किस तरह से करते हैं दिखाएंगे तो यह जो इसमें रियोजेबल बॉक्स आता है इसमें आप इसको डाल कर इस तहां से पुश करके निकालिए देखें पुश करके निकालने से इसके अंदर सारे बाल चले जाएंगे तो अब हम इसपे बेट पर लगे हुए बाल भी आपको दिखाते हैं किस तरह से निकाल ले जाएंगे तो यह देखें यह सोफे पर या फर्णीचर पर जहां पर भी आप पर देख सकते हैं उनको अच्छी तरह से निकाल सकते हैं कितना स्मूथली यह निकल रहा है इसके बाद हम इसको इसमें डाल कर वापस से रियूस करने के लिए तयार कर लेते हैं तो सारे फर देखें कितनी अच्छी तरह से निकल रहे हैं तो दोनों साइड भी आप इसको यूस कर सकते हैं तो सारे पर इस तरह से निकल चुके हैं क्लीन कर लीजिए तो आप इसको बहुत से बार यूस कर सकते हैं इसके बाद यहां पर जो यह बैक साइड इन्होंने यह जो दिया हुआ है बॉक्स टैप तो इसको क्लीन कर लें के लिए इसको उपन कर लीजिए और देख सकते हैं जो यहां पर जमा हो चुके हैं तो इसको आप निकाल कर लीजिए ताकि जब आप नेक्स टाइम इसमें ब्रेश डालें तो यह जो एक्स्ट्रा अल्रेडी एक्सेस है वह इसमें ब्रेश पर ना लग सकें तो यह सारे हम क्लीन करके जब दुबारा यूज करेंगे तो दीखें कित करके जरूर से हमें कमेंट सक्षन में बताईए कि आपको यह किस तरह से लगा और हमारे चैनल को जरूर से शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और लाइक जरूर कीजिए थैंक्यू करेंगे खरूर से नादेद